नमस्कार विद्यातियों, सुवागत आपका हिंदी की कलास में तो आज हम हिंदी में जो हमारा पार्ट सक्या नो चक्रा है गरंग अंगूर उसका हमारा जो कानी वाला पोर्शनता वो हमारा कंप्लीट हो चुका आज हम उसका जो व्याकरण का पार्ट है उसको कंप्लीट करेंगे व्याकरण के पार्ट है आज हमारा टोपिक है अशुद्धी सोधन अशुद्धी शोधन टोपिक का नाम क्या है अशुद्धी अशुद्धी शोधन अशुद्धी शोधन तो कोई में पुर्ट आ सकता है अशुद्य शुद्र का क्या होता है यानि जो हम भाषा यानि हिंदी जो भाषा है उसमें कई शुद्र ऐसी है जिनका हम अशुद्र बोलते हैं तो उनके बारे में चर्चा करेंगे जो सब्ना हम गलत बहुते हैं तो उनके बात करेंगे तो अशुद्र दो धूर्चे होती है इसकी दो प्रकार गाने जा सकती है पहला तो होता है शप्घ शप्त करेंगे ने दूज़र बाथ करेंगे अशुद्र ऐस्प्त remains आनि उनके शज़र्च consig अशुद वाक्या और अशुद शर्ट यानि कुछ शर्ट ऐसे होती है जिनको हम अशुद बोलती है और अशुदी उनको लिखती है और कुछ वाक्या ऐसे होती है जिनको हम अशुद लिख देती है और अशुदी उनका उचारन करती है उचारण का मतलब बोलना और वर्तनी यानि लिखना तो बाशा का जो जो मेरन वूम होता है वो हमारा लिख् aunतील रूप यह होता है यहां यह बात अलग है कि कुछ लोग है, बोलते समय थोड़ा इदर उदर हो जाए तो कोई बात नहीं है, लेकिन दिखते समय हमें पूरा द्यार रखना जाहिए कि हमें क्या शब्द लिखना था, क्या हम बोल रही है, एक हिंदी वार्षा ही ऐसी है, जैसा बोला जाता है, व वेसा का वेसा सेम लिखा जाता है, सिर्फ एक हिंदी वार्षा ही ऐसी है, जिसको सेम लिखा जाता है, जैसा हम बोल रही है, जैसा उचारन का नहीं है, वेसा ही उसकी वर्तनिक होती है, यानि लिखने की, तो इसमें सबसे कहते हैं हिंदी में बात करेंगे, वर्ण की, वर् जैसे कि स्वर्व्यंजल वर्ण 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 मला होती है वर्ण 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 स्वर्वियन जनाप अच्छी से जानते हो तो उनको जब हम बोलते हैं लिखते शमया हमें विसीज दियारगना पड़ता है सबसे तहले हम बात करेंगे शर्दों की तो यानि कुछ शर्द ऐसे होती है जो बोलने में तो वैसे ही लगते हैं और लिखने में भी उनको ध्या रखना पड़ता है, यानि मात्राओं का ध्या रखना पड़ता है के बार जिसे माली जी के लोग होते हैं जैसे मालों हमें बात करते हैं अपने स्टड़ी की बात करें या स्कूल की बात करते हैं के लोग ऐसे होते हैं स्कूल स्कूल् around the school school गहरो स्कूल स्कूल रहा है स्पूल नहीं मैं बुलाँ है स्कूल यारी हुये हम्ने लिखते समय बहारए तो यह चो हमें सभीच LINK ऐस हमारा बिल्कुल गलत है इस हमारे सहीघ्री समय आदा आएगा तो आपको यह लिखते समय भी ध्यार होता है जैसे कि आपने एक मेरी शुद और देखा होगा जो मैडिकल लेकरा है उन्म पी लिखा होता है न दवाईयां दवाईयां और एक होता है दवाईयां अब आप देखिए इन वे कौन सा शुद्ध है और कौन सा अशुद्ध है यह क्या है प्लंद डिखा होता है यह प्लंद लिखा है decision इस लe Extremis को को नश्रोगे दी का बना तो इसे हुझे और मिला कोई एक कर दो क्रश कर दो है कि यह तो यह अर्य यह प्रभू कर यह क्या होता है प्रभू राभू रहा कि प्रभू हुझा हुझा प्रादू यह हमारा शुद शब्द है तो यह दर्वाले साहने शुद लिए यह आपके अशुद है इसी तरह जैसे रूपया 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 रूपय हुआ कि दो जी सिर्षा को चारण करें बिषा ही हमें वर्त्री से बेंधर तो इस तरह किसे इस ती कुछ शक्त एसे वह वह यकिति हैं लुखको जरल में कि ये घलत दिखाँ अब यह देखें यह कया लिखा होगा है बीमारी भीमारी दीमकटाय है आब इसको देखने से हिंप अच्छी अटपटा सा लगता है अ botsali this has की यह कभी के बारे सी गए बहला है तो यह देखें यह कर दो अच्टपटास लगता रही दया किना सुध शब्द का उसका और यह क्या है कवी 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 और यह हमारा शुद शंद्र रे हैं इसी तरह जिसे श्री मती स्री मती ये स्री मती होता है शिरी मत्ती, ठीक है, मत्ती, यानि जिसके बड़ी मात्रा होती है, उसमें थोड़ा सा उतर होता है, उसको थोड़ा काहिम ज्याता लगता है, यानि जीब में इसे दवाब पड़ता है, जब हम बड़ी मात्रा बोलते हैं, चाहिए बड़े O की हो, बड़े O की हो, या फिरे O क बडी मात्रा भुल रहे हैं उसमें थोड़ा साथ जीपे हमारे दबाब पड़ेगा उसको बोलने समें हमारे जीबा थोड़ी सी दबाब में आगे जिसे वाली ची हमने लिखाँ आसी निया कि हो भया आस्री आशिर्वाद यह अमाने पास सब लिखार आसी आज यहां की इस सांने जो शुफिक है यह कैं भाटा है आ रिश्र्वाद बन रहा है ज़कि वता क्या है आशिर्वाद आशिर्वाद जरी जरीन बोले रहे मों उसके पहले उसके पहले उसके उसका उंचराड़ किया जाता होगा क्या आशिरवाद अब देखें आशिरवाद इसको जब हम बोल रहे है जब बोल रहे है आशिरवाद क्या करेंगे आशिरवाद इस तरीके से इसका उचारण किया जाता है ये होजता है इस तरीके से हैं हमारे शुद्ध शब्दों को शुद्ध करने वाला लेकिन उसको आपने ध्यान में रखना है लिखते समय है लिखते समय हम लिखते समय गलतिया करेंगे मात्राओं की गलतिया करेंगे तो वो हमारे लिए नुकसान दाएग लेगा उससे आप अभी तो छोटे हो जब बड़ी कलास में हो जाओगे तब आपके क्या है जैसे बोर्ड की कलास है बोर्ड एक्जाम होते हैं तो उसमें ये मात्राओं का पुला ध्यान लखा जाता है कि बच्चे ने शब्द को के से ल क्प्राओं कि ठ्री में फिसलोल को इह वunky ये वर शब्धल भी मिच्चितलिकशिजद लिखे जा सकते हैं तो उसका कंडा प्राओं लिंग के अदार पे बचन के अदार पे किरिया के अदार पे तो हमें ये दियार रखना पड़ेगा कि वाक्या भी लिंग और बचन के अदार पे सही लिखा जाना चाहिए तो जैसे हमाले मेने लिखा की अमर गाना गा रही है मैं रहे वाक्य दिखा इ cultivated आंब गाना वा ही अगान और अब क्या है लिंग की अधारे अश्वती है इस वाक्य साथबाना लिंग समन्दी अश्वती है लिंग के बारे में आप बहर आपको मैंने बताया था इस्त्री लिंग और पुलिंग जो इस्त्री जाती का बोध करवाई वो तो इस्त्री लिंग होती है और जो पुरुष जाती का बोध करवाई वो तो इस्त्री लिंग होती है और जो पुरुष जाती का बोध करवाती है वो क्या होती है पुलिंग होत किसका बोद करा रहा है अमर जो शब्द है वो फुलिग जाती का बोद करवाना है क्योंकि यह पुलिग जाती का शब्द है अमर जो नाम है, वो देखे, पुछ जतिगा बउर्द करवाना है, इसमें एंगे के ति कलिके हैं, अमर का नाम गही है, अब अमर तो तो एक लड़ का है, यहाँ दो किसके लिए आता है, जो इस तरहिघा, आ इसने के लिखा है, तो तो यहाँ तो यहाँ सही होता, लेकिन, हम तो से हमकेसर कि आमर गाना गा रखा है तो यह क्या हो गया हमारा सुतवत्य हो गया आमर गाना गारखा है, आमर गाना गारखा दिर कि मैंनी अनल्य भाइ क्लब guidelines मेевा कि थ्ले मेरे को फुस्तकाले, जाना है पुस्तकाले करना है जाना है मेरे को पुष्ट कर ले जाना है i am the लकाम देखी कहा अशु बी वह रही है मेरे को पुस्ट गाले जाना है अब यह देखी एक यहां क्या क्या है स्रूलनाम श्रमंदी अशु बहर है। तो एसे तक उनी में बोलते हैं, मेरे को ये काम करना है, तो अपनी क्या बोलती है, मुझे ये काम करना है, मुझे ये काम करना है, मुझे उस काम के लिए जाना है, तो हम यहां कहा दिखेंगे, और शचार्णाम शब्द का प्यों करेंगे, मुझे पुस्तकाले, मुझे पुस जाना है तो मुझे पुस्त का ले जाना है इसका सही रूपिक यह होगा इस बाखिय का मेरे को नहीं आएगा मुझे पुस्त का ले जाना है या मुझे को पुस्त का ले जाना है तो इस तरीके से हम इसका वक्य करें कि मुझे पुस्त का ले जाना है ये शुधू रों गया जैसे अब गया मैंने लिखा मेंने जाना है ले वाकिर जी लिखा MENI JANA है जो क्या है? और ऐसलिक है सर्वणाम शम या मिझा मोदिया मैं मुझे मुझे उसको उसने ड़िय क्या होती है सर्वणाम शिठ होती है अन्सित नाम हो तो फिरкив선 संग्यस्च द॥ होती है तो सफनाम है इस वाक्या सर्वनाम हमेंच है मैने जाना है हरा nesse क्या hilarious मुझे जाना है है ठीक है इसी तरग की राहल रहा हो आझ के आख यह में रात के आख यह तो यह सारा वाखिए क्या है उपकोडान के लिखा हो यह यह उल्टा-उल्टा लिख धियागए है इसको सई स्वेंस में ले लखा हुआ यानि इसको क्या है स्टान के उडिंग इसमें गल्तियां है तो इसमें हम क्या लिखें कि मैं आपके घर आ रहा हूं इसविखिया कीfed इसमें शायव कि मैं अपके घर आ रहा हूं कि इन मैं आपके घर आ रहा हूं तो कोछा वाद के सुक्कर लग रहा है, यह वाकिया बुलेगी, कि मैं आपके घर आ रहा हूं। या है यह बुलेगी कि मैं घर रहा हूं। आपके आप तो इसमें confusion शाल लग रहा है, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। जैसे कि एक वाके और दिद्धियों में करक्रा करक्री अंदर आ चाहिए या फिर लुपल को जाना है जल्दी मैंने लिखा, मैंने एक वाके लिखा नफुल को जाना है जल्दी नफुल को जाना है जल्दी तो नफुल को जाना है जल्दी अब एक यह क्या है हमारा अशुद वाके इसको शुद करके हमने से लिखेंगे नफुल को जल्दी जाना है नफुल को जल्दी जाना है अब जल्दी हमने जो शब्द बाद में खाता तो उसका स्थान प्रवर्तन करकी हमने यहां लिख दिया यहां क्या है स्थान प्रवर्तन की शब्दों के स्थान प्रवर्तन की अशुद्धी है तो इसको हम न का सी लिए है इस कर लिए नकुन को ज़दी जानव है, इस तरी के सिवह हम लिखेंगे, ठीक है, तो यह आपको समझने आगे होगी की बात की अशूद्ध शब्ध क Śенноеमें लिखें जाते हैं ऐ Shural तो इसमें क्या है वाक्य के सिक्वेंस का हमें यान होना चाहिए हमें यह चीज का पता होना चाहिए कि कौन सा वाक्य किस जिल्हां पर निखा जाए तभी आपको कहीं भी कोई प्रयान होगा तो आप कहीं भी कोई प्रेशानी नहीं आगी अगर आपको सुध का ज्यान होगा तो आप लिकोंगे कि कुछ कोशन लिखने होते हैं, कुछ कोशन अपनी दिमाग से लिखने होते हैं, तो उनको जब आप लिखोगे, अगर आपको वाक्या को सही त्रीके से लिखना ही नहीं आता, तो आप कैसे लिखोगे, अगर आपको किसी शब्द की सुद्धी असुद्धी का पता नहीं है, कुछ बच्चे लिखते हैं से जिस게 मैंने बना कि मेने कुछ शर्दों जैसे आप को कर्वाए तरह को लिखाए ज n ग्यान को कैसे लिखते हैं ऐसे लिखते हैं गयान मिलते हैं जिक जो कि उता क्या है जैसे में ने बोला चमा और के मपचे क्या लिख देते हैं हूज में चमा तो यह देखेगे तो स्वाय पेसे कितना लिखत रहा हो हां तो की वच्चे ऐसी गंडिया करते हैं तो गृपपर है दो टो को बार बारे जिखती में आड़कू करने की पूंट अगर बार भारा उसको उचारन करो ci और बार बार हुआ को लिखने की कोशिस करोगे और लिख कर सीखने की कोशिस करोगे तो आप ये शब्द लिखना सही सुथ शब्द लिखना सीख जाओगे अराम सी सीख जाओगे अगर एक बार आपके दिमाग में बेट गारों उसके बाद कभी हुई गलत नहीं होगा जैसा हिंदी ही एक ऐसी बाक्सा है जिसमें जैसा बोला जाता है बेसा ही दिखा जाता है तो इसलिए हमें ये ध्यान रखना चलिए ठीक है तो ये अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए जै फिर जै भाराण